हेलो दोस्तों, आज हम देखेंगे कि nodejs कैसे इंस्टॉल करता है। सबसे पहले अपना टर्मिनल फायर करते हैं और यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं node और nodejs दोनों। और अगर हमें नॉट फाउंड आ जाए विच मीन्स इसमें नहीं है, कोई दिक्कत नहीं। अभी हम ओपीटी फोल्डर के अंदर जो कि रूट के अंदर होती है, सो पहले हमें रूट बनना है, सूडो आई करके आपको रूट बन जाना है और वहाँ पर ओपीटी फोल्डर के अंदर जाना है और यहाँ पर एक नई डायरेक्टरी बनानी है node. अब node के अंदर फिलहाल तो कुछ भी नहीं है, तो चलो इसे फिक्स करते हैं। ओपन करते हैं गूगल क्रोम और गूगल सर्च करते हैं node JS download, let's try node JS download. Yup, देखिए ये जो लिंक आ गई इस पर अभी हम क्लिक कर देते हैं और अभी हमें हमारा सिस्टम देखना है। हमारा सिस्टम है एक्स सिक्सटी फोर, भले ही लिनक्स हो लेकिन ये लिनक्स में भी ए आर एम प्रोसेसर आता है। सो ये चेक करने के लिए हम टर्मिनल खोल के यू नेम एम कर देते हैं, जहाँ पर हमें दिखेगा कि ये एक्स एटी सिक्स सिक्सटी फोर है। एक बार ये बिल्कुल तसल्ली कर लीजिएगा और रॉन्ग बाइनरी इंस्टॉल मत कीजिएगा। सो इस पर क्लिक करते हैं और ये हमारी बाइनरीज डाउनलोड कर रहा है। तब तक हम अपना दूसरा टर ओके हो गया। सो देखते हैं इसके अंदर बराबर फाइल्स आ गई हैं। ओके, सो ये जो सारी फाइल्स है इसको हमें डालना है O P T node folder के अंदर, जो अभी अभी हमने बनाई थी O P T node folder, इसके अंदर हमें ये फाइल्स को डालना है। लेकिन ये तो हमने बनाई थी एज अ रूट, तो फिर अभी हमें क्या करना होगा, हमें एक स्टेप पीछे जाके इस फोल्डर को अपना जो यूज़र नेम है उसको उसे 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 ऐड कर देना है। सो अभी कर देंगे, चेंज ओनरशिप कर देते हैं। चेंज ओनरशिप करने से पहले देख लेते हैं हु एम आई क्या है। सो यहाँ पर है केवल, जो कि मेरा यूज़र नेम है। आपका यूज़र नेम कुछ और हो सकता है, आपका जो भी नाम हो, ठीक है। अभी हम करेंगे change ownership which is C H O W N dash R which means recursive. वहाँ पर हम नाम कोलन अपना नाम फिर से रखेंगे जो कि ग्रुप होता है, लेकिन 99% केसेस में आपका यही होगा। सो देख सकते हैं यहाँ पर हम node लिख देते हैं और अभी हम ये सारी फाइल्स वहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर देते हैं। सो एक्सट्रैक्ट पे क्लिक करेंगे, फिर अदर लोकेशंस पे क्लिक करेंगे और ओपीटी फोल्डर में जाएंगे और ओपीटी के अंदर node के अंदर यहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर देते हैं ये सारी फाइल्स को। हो गई शायद से, हाँ। और अभी हम करते हैं चेंज ओनरशिप, ये शायद से हो गई, परफेक्ट, ठीक है। अभी हम जाते हैं और यहाँ पर चेंज ओनरशिप कर देते हैं वापस से, जो हमने रूट से अपने यूज़र पे किया था, तो अभी हम वापस से रूट पे कन्वर्ट कर देते हैं और फिर हम एक बार जा यहाँ पर तसल्ली कर देते हैं। So let us go to bin directory, sorry node bin directory, ये बिन यानी बाइनरीज, और यहाँ पर हमें दिख रहा है node. सो डॉट स्लैश करके हम एक बार रन कर दें ताकि हमें पता चल जाए। ओके, सो यही हमारा वर्जन है विच इज़ 18.17 जो कि लेटेस्ट है, ठीक है। लेकिन दोस्तों अभी ये जो बिन डायरेक्टरी है ना, उसको हमें हमेशा ही ओपन करना होगा। जैसे कि हम टर्मिनल खोलेंगे तो फिर हमें डायरेक्टली इसे ओपन करना है। सो इसके लिए हमें क्या करेंगे, nano E T C environment type कर दीजिए। यहाँ पर आपको पाथ वेरिएबल दिखेगा जो कि सेपरेटर यूज़ करता है कोलन को, ये जो डबल फुल स्टॉप जैसा दिख रहा है।
उसको कोलन कहते हैं। तो ये जो हमारा पाथ है उसको हम यहाँ पर प्रिपेंड कर देते हैं, यहाँ पर एक ऐड कर देते हैं। सो कोलन और यहाँ पर कर देंगे ओ पी टी node बिन, ताकि बिन डायरेक्टरी की जो भी फाइल्स हैं वो हमें डायरेक्टली एक्सेस मिले टर्मिनल के अंदर। इसको कंट्रोल एक्स वाई करके सेव कर देंगे और यहाँ पर हम करते हैं सोर्स, एक काम करते हैं एग्जिट कर देते हैं। यहाँ पर करते हैं source E T C environment. So node, that's it. So node JS अभी आपका इंस्टॉल्ड है और वो सारी फाइल्स है ओ पी टी node के अंदर। Cheers, bye bye.